नमस्कार, मैं Preeti Agarwal, assistant professor chemistry in government college Kekri. आज हम बीएससी फाइनल ईयर में physical chemistry में spectroscopy पढ़ेंगे। बच्चों, पहले किसी भी केमिकल कंपाउंड की स्ट्रक्चर ज्ञात करने के लिए हम उसकी डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ को स्टडी करते थे। जैसे डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ से मतलब है सरफेस टेंशन, विस्कोसिटी, अपवर्तनांक, डायपोल मोमेंट आदि। लेकिन पिछले कुछ वर्षों में इन सभी के अतिरिक्त फिज़िकल साइंस में एक नई टेक्निक ईजाद हुई है, जिसके द्वारा भी हम किसी मॉलिक्यूलर कंपाउंड की स्ट्रक्चर के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, और वह नई विधि है spectroscopy. तो हम कह सकते हैं कि वह विज्ञान की वह शाखा जिसमें स्पेक्ट्रमी विधियों द्वारा किसी मॉलिक्यूलर कंपाउंड की स्ट्रक्चर का स्टडी किया जाता है, उस शाखा को कहा जाता है spectroscopy. Spectroscopy से पहले आपको एक टर्म जाननी होगी, स्पेक्ट्रम। आपने पहले पढ़ा होगा इलेवेंथ क्लास में कि जब भी किसी सफ़ेद प्रकाश की किरण को हम प्रिज्म में से गुजारते हैं तो प्रिज्म में से गुजारने के पश्चात वह सात रंग की विभिन्न पट्टियों में विभेदित दिखाई देता है। श्वेत प्रकाश के विभिन्न रंगों में तरंग दैर्ध्य के अवयवों के बटने को, इस प्रकार के विक्षेपण को कहा जाता है डिस्पर्सन। और यह जो सतत श्रृंखला आप देखते हो विभिन्न रंगों की, ये कहलाती है स्पेक्ट्रम। अब इस स्पेक्ट्रम को प्राप्त करना, उसका एनालिसिस करके पदार्थ की मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर ज्ञात करना ही क्या है spectroscopy. तो हम कह सकते हैं spectroscopy के अंतर्गत हम किसी पदार्थ की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन से इंटरेक्शन क्रिया करवाते हैं, अन्योन्य क्रिया करवाते हैं। इन दोनों की, अर्थात उस पदार्थ की और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की इंटरेक्शन क्रिया के पश्चात उस रेडिएशन का या तो एब्जॉर्प्शन होता है या इमिशन होता है। उसके फलस्वरूप इसकी सहायता से मॉलिक्यूल की इंटरनल स्ट्रक्चर ज्ञात करना या कहें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के एब्जॉर्प्शन और इमिशन के बाद जब आप उसको आगे एनालाइज़र में भेजते हो, उसके बाद जो आपको फाइनली इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में जानकारी मिलती है, जो डाटा मिलते हैं, वो शाखा कहलाती है आपकी Spectroscopy. चूँकि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के अनेक रूप होते हैं, जैसे वो गामा रेज भी हो सकती हैं, यूवी रेज भी हो सकती हैं, आईआर रेज भी हो सकती हैं। तो इन सभी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस को यदि हम उनकी वेवलेंथ या उनकी फ्रिक्वेंसी के बेस पर क्लासिफाइड करते हैं या उसके आधार पर उनको एक आरोही या अवरोही क्रम में व्यवस्थित करते हैं, तो जो हमें व्यवस्था प्राप्त होती है उसे कहा जाता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम। तो अगर हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम की बात करें तो सब और अगर इसको आप ऊर्जा के घटते हुए क्रम में या कहें वेवलेंथ के अगर हम बढ़ते हुए क्रम में लिखें तो सबसे अधिक एनर्जी या कहें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में सबसे पहला नंबर आता है कॉस्मिक रेज का। कॉस्मिक रेज की एनर्जी सबसे ज़्यादा होती है और वेवलेंथ सबसे कम होती है, लगभग दस की घात माइनस टू एंगस्ट्रम कोटि की। उसके बाद कॉस्मिक रेज से कम एनर्जी होती है गामा रेज की और इनकी वेवलेंथ होती है ten the power minus two से टेन एंगस्ट्रम। उसके बाद नंबर आता है एक्स रेज का, जो आपको पता है कि विभिन्न क्रिस्टल की स्टडी में भी काम आती है। इसकी वेवलेंथ होती है एक से दस की घात तीन एंगस्ट्रम। उसके बाद एक्सरेज से अधिक वेवलेंथ होती है यूवी रेज की, जो हमें सूर्य से प्राप्त होती हैं। इनकी वेवलेंथ होती है हंड्रेड से फोर थाउजेंड एंगस्ट्रम। उसके बाद आता है हमारा विजिबल रेंज, जो होता है फोर थाउजेंड से एट थाउजेंड एंगस्ट्रम के बीच। उसके बाद I R raise आती हैं, जिनकी वेवलेंथ होती है एट थाउजेंड एंगस्ट्रम से three into ten the power six angstrom. उससे अधिक वेवलेंथ होती है माइक्रोवेव्स की, जो दस की घात छः से दस की घात नौ एंगस्ट्रम की रेंज में आती है। सबसे अधिक वेवलेंथ होती है रेडियो वेव्स की, जो आती है टेन दी पावर नाइन से ten the power thirteen angstrom. तो ये है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम। उसके बाद हम बात करें स्पेक्ट्रा की। हमने अभी शुरुआत में पढ़ा कि जब भी कोई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन किसी सैंपल से इंटरेक्शन क्रिया करती है तो इंटरेक्शन क्रिया के पश्चात उस सैंपल द्वारा या तो पदार्थ का, सॉरी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का एब्जॉर्प्शन हो जाता है या इमिशन होता है। तो इस बेस पर स्पेक्ट्रा को मूल रूप से दो पार्ट्स में क्लासिफाइड किया गया है। एक है इमिशन स्पेक्ट्रा और दूसरा है एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा। तो सबसे पहले क्या है इमिशन स्पेक्ट्रा? जब भी हम किसी पदार्थ को तापदीप्त तक गर्म करते हैं, तापदीप्त से मतलब है उसका टेम्परेचर इतना अधिक कर दें कि उसमें से विसर्जन प्रारंभ हो जाए, उसमें से उत्सर्जन प्रारंभ हो जाए, तो उस कंडीशन को कहा जाता है तापदीप्त। तो जब भी किसी पदार्थ को तापदीप्त तक गर्म करते हैं तो रेडिएशन उत्सर्जित होते हैं। अब इन रेडिएशन को स्पेक्ट्रोस्कोप की सहायता से एनालाइज करना एनालाइज करना ही क्या कहलाता है? उत्सर्जन स्पेक्ट्रा। उसके बाद दूसरा है आपका एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा। जब किसी भी सोर्स से प्राप्त लाइट को हम एब्जॉर्प्टिव मीडियम में से गुजारते हैं और बाद में उसका स्पेक्ट्रोस्कोप की सहायता से एनालिसिस किया जाता है तो इस जो हमें स्पेक्ट्रम प्राप्त होता है उसे कहते हैं एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा। एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा में आपको काली लाइनें दिखाई देती हैं जो यह बताती हैं कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के इस भाग का मीडियम द्वारा एब्जॉर्प्शन किया गया है। जब रेडिएशन किसी पदार्थ में से होकर गुजरता है तो पदार्थ उन वेव्स का सेलेक्टिव एब्जॉर्प्शन करता है। सेलेक्टिव एब्जॉर्प्शन से मतलब है वह कम्प्लीटली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का एब्जॉर्प्शन नहीं करता, केवल उसके कुछ सेलेक्टिव पार्ट का ही, कुछ विशेष तरंग दैर्ध्य वाले भाग का ही अवशोषण करता है, जो वह स्वयं तापदीप्त अवस्था में होने पर उत्सर्जित होने लगता है। तो हम कह सकते हैं कि एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा में इन लाइंस की जो पोजीशन आती है वो उस एलिमेंट के उत्सर्जन स्पेक्ट्रा में दिखाई देने वाली रेखाओं की होती है। तो ये तो हुआ आपका एब्जॉर्प्शन और इमिशन स्पेक्ट्रा। इमिशन स्पेक्ट्रा में रेडिएशन उत्सर्जित होंगे और एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा में मीडियम द्वारा रेडिएशन का एब्जॉर्प्शन किया जाता है। अब इमिशन और एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा को उनकी बनावट के आधार पर दो कैटेगरी में क्लासिफाइड किया गया है। पहला है कंटिन्यूअस स्पेक्ट्रा और दूसरा है डिसकंटिन्यूअस स्पेक्ट्रा। अभी हमने शुरुआत में स्पेक्ट्रम के बारे में पढ़ा और हमने इसमें क्या पढ़ा था कि जब भी प्रिज्म में से आप सफ़ेद प्रकाश को गुजारोगे तो सफ़ेद प्रकाश प्रिज्म में से गुजरने के पश्चात जो सात रंग की विभिन्न पट्टियों में दिखाई देता है उसे कहते हैं स्पेक्ट्रम। तो वो जो सात रंग की विभिन्न पट्टियाँ दिखाई देती हैं उनमें किसी तरह का कोई विभेदन नहीं होता, कोई बाउंड्री नहीं होती, वो कंटिन्यूअस दिखाई देती हैं, सतत क्रम में दिखाई देती हैं। तो वह स्पेक्ट्रा जिसमें कोई स्पष्ट रूप से अलगाव नहीं हो उसे कहा जाता है कंटिन्यूअस स्पेक्ट्रा। उसके बाद बात आती है डिसकंटिन्यूअस स्पेक्ट्रा की। डिसकंटिन्यूअस स्पेक्ट्रा में विभेदन दिखाई देता है, ये दिखने में कंटिन्यूअस नहीं होते हैं। इन्हें मूल रूप से दो पार्ट्स में क्लासिफाइड किया गया है, लाइन स्पेक्ट्रा, दूसरा बैंड स्पेक्ट्रा। सबसे पहले हम बात करें लाइन स्पेक्ट्रा की, तो किसी एलिमेंट की वाष्प से उत्सर्जित, इसमें खास बात ध्यान रखने की है वाष्प मतलब सॉलिड भी नहीं लिक्विड भी नहीं। जब भी किसी एलिमेंट की वाष्प से उत्सर्जित प्रकाश को जब हम स्पेक्ट्रोस्कोप की सहायता से देखते हैं तो हमें स्पेक्ट्रम में पतली चमकीली और विशेष तरंग दैर्ध्य वाली अनेक श्रेणीबद्ध रेखाएँ प्राप्त होती हैं। श्रेणीबद्ध से मतलब है दो सक्सेसिव लाइन के बीच में आपको एक डार्क रीजन प्राप्त होता है, एक अंधकारयुक्त क्षेत्र प्राप्त होता है, इसलिए इसको कह रहे हैं हम डिसकंटिन्यूअस स्पेक्ट्रा। तो ये रेखाएँ वेपर स्टेज में एटम द्वारा उत्सर्जित एक निश्चित वेवलेंथ के रेडिएशन को प्रदर्शित करती हैं। तो ऐसा स्पेक्ट्रा लाइन या एटमिक स्पेक्ट्रा कहलाता है। जैसे आप पढ़ के आए हैं कि अगर हम सोडियम वेपर से प्राप्त स्पेक्ट्रम देखें तो उसमें येलो रीजन में दो लाइंस दिखाई देती हैं, एक दिखाई देती है 5890 एंगस्ट्रम पर और दूसरी दिखाई देती है पाँच हज़ार आठ सौ छियानवे एंगस्ट्रम पर। चूँकि कभी भी कोई दो एलिमेंट स्पेक्ट्रम में एक जैसी लाइनें शो नहीं कर सकते, तो हम कह सकते हैं कि लाइन स्पेक्ट्रा किसी भी एटम का एक करेक्टरिस्टिक फीचर होता है, या कहें इस स्पेक्ट्रम की सहायता से किसी भी एलिमेंट की पहचान की जा सकती है।
अब नेक्स्ट आता है आपका लास्ट बैंड या मॉलिक्यूलर स्पेक्ट्रा। इस प्रकार के स्पेक्ट्रम में एक विशेष तरंगदैर्ध्य की लाइनों की बजाय उन लाइनों का एक समूह दिखाई देता है। लाइन स्पेक्ट्रम में दिखाई दे रहा था आपको श्रेणीबद्ध लाइनें, जबकि इसमें दिखाई देता है एक ग्रुप ऑफ लाइन जिसका एक सिरा शार्प होता है, स्पष्ट बाउंड्री युक्त होता है और दूसरा सिरा लाइट होता है, हल्का होता है। जब हम स्पेक्ट्रोस्कोप द्वारा इसको एनालाइज करते हैं तो ये पट्टियाँ बहुत अधिक संख्या में होती हैं, बहुत ही पास-पास सटी हुई होती हैं। अब जब उत्सर्जन बैंड स्पेक्ट्रा प्रदान करने वाले पदार्थ को जब हम गर्म करते हैं, उसको हीटिंग देते हैं, तो बैंड स्पेक्ट्रा अदृश्य हो जाता है, गायब हो जाता है। तो ये गायब क्यों हो जाता है? क्योंकि हीटिंग देने पर उसमें डिसोसिएशन प्रारंभ हो जाता है। तो हम कह सकते हैं कि बैंड स्पेक्ट्रा मॉलिक्यूल्स द्वारा उत्पन्न होता है, इसलिए इसे मॉलिक्यूलर स्पेक्ट्रा भी कहते हैं। और ये भी एब्जॉर्प्शन और इमिशन दोनों प्रकार का होता है। तो आज हमने Spectroscopy के जनरल इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ा कि क्या होती है Spectroscopy, और उसके बाद हमने स्पेक्ट्रम का क्लासिफिकेशन देखा कि यदि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का एब्जॉर्प्शन हो रहा है तो उसको हमने उत्सर्जन सॉरी अवशोषण Spectroscopy कहा, सॉरी, और यदि उसका इमिशन हो रहा है तो उससे प्राप्त स्पेक्ट्रा आपका कहलाया उत्सर्जन स्पेक्ट्रा। उसके बाद इनको इनकी शेप के आधार पर हमने दो पार्ट्स में क्लासिफाइड किया, कंटिन्यूअस और डिसकंटिन्यूअस। उसके आगे फिर डिसकंटिन्यूअस स्पेक्ट्रा को दो पार्ट्स में क्लासिफाइड किया है, लाइन स्पेक्ट्रा और बैंड स्पेक्ट्रा। चूँकि लाइन स्पेक्ट्रा किसी एटम का करेक्टरिस्टिक फीचर है, या हम कह सकते हैं कि किसी भी दो एलिमेंट के एटमिक स्पेक्ट्रा कभी भी समान नहीं होते, तो इसलिए ये एक फिंगरप्रिंट के रूप में काम करता है। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।